नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप लोगों का हमारे गजब ग्यान यूट्यूब चेनल में कैसे हैं आप लोग उम्मीद करता हूं अच्छी हों दोस्तों आज मैं आप लोगों के सामने एक ऐसी कहानी प्रिस्थोत करने के लिए जा रहा हूं ये कहानी बड़ी ही मौटिवेसनल बड़ी ही ज्यानवर्दक कहानी है इसे सुनने के बाद हम और आप लोगों को लगेगा कि हकीकत में इस्तरियों की चाल आज तक कोई नहीं समझ पाया जब प्रमा ही नहीं समझ पाये तो हमारी तवकात क्या है लेकिन इसके पीछे ऐक बहुत बड़ा कारड है कारड कया है ? इसके पीछे कारड ये है कि इस्तरियों की चाल तो हम लोग नहीं समझ पाते लेकिन उनके कुछ लच्छड ऐसे हुआ करते ही जिनें देख कर के हम लोग जरूर समंझ जाते ही कि ये इस्तरी कैसी है और ये कैसा अपना जीवन यापन करेगी इसके रहते पर बार कैसा चलेगा मारी एक बहुत सुन्दर पुस्तक है चाड़क की नीती उस चाड़क की नीती में इस्तरियों के बारे में बहुत कुछ लिखा है और उसमें ये भी लिखा है कि इस्तरियों की चाल कोई समझ नहीं सकता लेकिन कुछ ऐसे संकेत हुआ करते हैं जिन संकेतों से हमें मालूब पड़ जाता है कि इनकी चाल कैसी है तो दोस्तों आज मैं आप लोगों को एक ऐसी ही कहानी सुनाने के लिए जा रहा हूं जिस कहानी के अंत में आप लोगों को सुनने के लिए मिलेगा कि अगर इस तरी में ये च्छैल अच्छड हैं तो वो इस तरी अपने जीवन में कैसा बेभार करेगी क्या कर सकती है उसके साथ क्या दुर्गटना हो सकती है इस सब कुछ हम लोगों को आज इस वीडियो में सुनने के लिए मिलेगा तो मेरा सबसे निविदन है करप्या वीडियो को पूरा देखे और अगर हमारी चैनल पर नई दर्सक मेमान बंदू बन करके आए है तो प्लीज हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके तो अपने परवार और दोस्तों के साथ में सेयर जरूर करना दोस्तो आजाओ आप लोगों का ज़्यादा समय बरबाद ना करते हुए कहानी पेस करते ही कि नदी के किनारे एक गाउं पसा हुआ था और उस गाउं में जितने भी लोग रहा करते थे सब लोग खेती बाड़ी पर ही निर्वर रहा करते थे एक बार क्या हुआ बिधी के बिधान को कोई मैट नहीं सकता है कि एक बार और उस नदीज है और उस गाउं में बाड़ आ गई इतनी भेंकर बाड़ आई कि किसानों की फसल जो कुछ भी था सब कुछ बरबाद हो गया अब किसान घूंके मरने लगे किसानों के पास यतना कुछ नहीं बिचा कि अपने बच्चों का पालन कर सके मेरे भीया जैसे तैसे अपना जीवन यापन कर रहे थे तो उसी गाउं में एक भोला नाम किसान रहा करता था जिसका नाम था भोला और विचारस अपने सुभाव से भी बहुत भोला था मेरे भीया तो एक दिन उस भोला किसान ने जो सुभाव से भोला था नाम भी भोला था उस भोला किसान ने गाउं के मुखिया से जाकर के कुछ मदद मांगी मुकिया जी आपको तो मालम है कि पूरे गाउं के उपर बहुत बड़ा संकट है और हमारा गाउं इस संकट की घड़ी से गुजर रहा है तो मुकिया जी आप एक काम कीजी हमारे पास इतना कुछ नहीं है कि मैं अपने बच्चों का पालंग कर सकें तो आप इतना करिए कि हमें थोड़ी सी मदद देदीजिए तो उस किसान को और मुकिया जी ने एक बेल दे दिया बोले इस बेल को ले जाओ और अपने दुबारा से खेती बारी करो वो किसान विचारा भोला बहुत खुसूर और उस बेल को ले करके और अपनी घर चला आया अब तो उस बेल से अपनी खेती बारी करता है मेरे भाईया लेकन इधर क्या हुआ कि जो मुकिया जी थे वो मुकिया जी उस किसान की पतनी से उस मुकिया के गोपनी सम्मंद थे किसान की पत्नी भोला की पत्नी में और मुकिया जी में गोपनी सम्मनती मेरे भीया आप तो उस बैल के बहाने से मुकिया जी का उस किसान के यानि उस भोला के घर पर तोड़ा आना जाना हुआ तो एक दिन भोला को सक हुई थूरी सी पर जब सकुई तो भूला ने सुचा कि हमें सक के बिनापर तो किसी से कुछ नहीं कह सकता इन्हें रंगे हाथ पकड़ा जाए मेरे भीया अब तो धीरे धीरे समय और निकला अब तो उन्मकिया जी का ये मतलब हो गया करो जाना उसके घर पर आना जाना हो गया अब एक दिन किसान के उस भूला के दमाग में एक बात आई बोले अब इनकी जाँच की जाए तो जाँच कैसे की जाए तो उसने अपनी पत्नी से कहा पद्रे मुझे कुछ बहुत जरूरी काम है और मैं बाहर सहर में जा रहा हूँ मेरे भीया इतना के करके भूला घर से नकल गया लेकिन सहर तक नहीं गया गाउं से बाहर बैठ गया जब संद्या का समय हुआ तो उस किसान भूला की पत्नी ने और मुझे जी को सारहाल बता दिया बोले मेरे भीया तो अब यहां पर नहीं है वो चले गए और अब तो हमारा तुम्हारा मौका बहुत अच्छा है गोपनी सम्मंद थे उन दोनों के मेरे भीया किसान संद्या जब रात्त्री हुई तो बो मुखिया जी आए अब किसान दूर बैठ करके चुप करके देख रहा है मेरे घर में कौन गुसेगा मेरे भीया मुखिया जी आए और जब मुखिया और उसकी पत्नी दोनों घर में गुस करके केवार बंद करने वाले थे गेट लगाने वाले थे तब तक किसान आ गया भूला आ गया भूला ने देखा तो बो दोनों मुखिया और किसान भूला की पत्नी ये ऐसा बेभार करने लगे मानो एक दूसरे को जानते ना हो लेकिन आप भोला कहा पागल बनने वाला है भोला समझ गया सबकुछ तो भोला ने उस मुखिया की बहुत पिटाई की और पत्नी को भी बहुत डाता दोस्तों चाहिए हम गरीब हों चाहे अमीर हूँ चाहे दुखी रहते हूँ चाहे सुकी रहते हूँ लेकिन पत्नी को हमेशा अपने पती के साथ ही रहना चीए कभी भी उसके साथ में धोका नहीं करना चीए मेरे भीया देको चारक की नीती में ये कुछ ऐसे लच्छड लिखे हुए हैं इन लच्छनों वाली इस्तरियां और कैसा भी अबहार करती है यह हम और आप लोगों को समझाते हैं लेको जिस इस्तरी के दिल और जीव का संतुलन नहीं बन पाता है जो इस्तरी अपने दिमाग अपने दिल और अपनी जीव का संतुलन नहीं बना पाती वो कभी जीवन में सुक्की नहीं रहा करती क्योंकि इस तरी हमारे इस भारत देश में इस तरी को देवी स्वरूब माना जाता है और जब देवी ही ऐसा काम करे तो पर अंदाजा लगाना परवार का क्या होगा जो पतनी अपने दिल और जीव का संतुलन नहीं बना पाती जो दिल में कुछ और जीवत से कुछ और कहती है वो कभी सुक्की नहीं रहा करती हाँ धनवान तोड़ी बहुत हो सकती है लेकिन उसे सांती कभी जीवन में नहीं देगी दूसरी बात जिस पतनी के होट के उपरी हिस्से पर यानि जो जिस पतनी के होटों के उपरी हिस्से पर बहुत से बाल हुआ करती है यह हमारी चाड़क किनीती का प्रमारे यह कोई मनगरंत कहानी नहीं है होट के उपर जिस इस्तरी के ज़्यादा बाल हूँ वो इस्तरी पती के लिए असुमानी जाती है वो इस्तरी पती के लिए असुमानी जाती है और जिस इस्तरी का पेट गड़े की तरह होता है जिस इस्तरी का उदर गड़े की तरह हुआ करता है वो जीवन भर दद्री का सामना करती है इस्तरी खोज़ तो दर्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द करती है और जिससे इस्त्री के पैर का पिछला इससा पतला हुआ करता है वो इस्त्री घर में लच्छमी सुरूब मानी जाती है मेरे भीया हमारे हिंदुस्तान में हमारे इस भारत देश में इस तरी को देवी दर्जा दिया गया है लेकिन कभी कभी समय समय पर और इस तरीयों को बहुत प्रतारत किया जाता है समय समय पर बहुत प्रतारत किया जाता है पता नहीं हमारे इस देश की कोई बास समझ में नहीं आती है कि कभी तो देवी मान करके सर पर बिठाते हैं और कहीं कहीं इनका बहुत उत्प्रिडन करते हैं मेरे भीया तो हमेशा अपनी पत्नी से तो ना प्यार करना चाहिए उसे कभी ये मैसूस ना हो कि वो अपने परवार को छोड़ करके आगर कि तुमारे साथ रह रही है और जिससे इस तरी के पैर का निचला हिस्सा बहा हुआ होता है आप कभी भी तर्वा बोलते हैं जिसे उस तर्वा की तरफ गौर करना तर्वा भी कई परकार के हुआ करते हैं । तो इस इस तरी का निचला हिस्सा पैर का भरा हुआ हुआ होता है वो संतान सुक नहीं बोगती है मेरे भीया यह कुछ ऐसे लचशड हुआ करते हैं जेने अंगो्कों को देख करके हमें मालूम पड़ता है किसे इस तरीका भाग की नसीव कैसा है ये परवार को कैसे चलाएगी क्या कर सकती है तो दोस्तो कैसी लगी आप लोगों को हमारी ये कहानी अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और हुसके तो अपने परवार और दोस्तों के साथ में सेयर जरूर करना आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलते हैं किसी एक नई कहानी एक नई चर्चा के साथ तब तक के लिए सबी लोगा अनलित रहें खुस रहें